इस वीडियो में हम बात करेंगे break and continue स्टेटमेंट्स की। break और continue स्टेटमेंट्स का यूज़ हम इटरेटिव स्टेटमेंट्स में करते हैं, यानी कि FOR LOOP और WHILE LOOP में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि FOR LOOP और WHILE LOOP में आप break और continue स्टेटमेंट्स कैसे यूज़ कर सकते हैं और उनका क्या यूज़ रहता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आप मुझसे इन डिफरेंट वेज में कनेक्ट हो सकते हैं। आप Facebook, यूट्यूब या टेलीग्राम पर जा सकते हैं। Facebook पर आप C B S E C S and I P पर जाकर कनेक्ट हो सकते हैं और यूट्यूब या टेलीग्राम पर आप C B S E C S I P search करके कनेक्ट हो सकते हैं। आप वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं जो है C B S E C S I P dot in. आपके जो भी डाउट्स क्वेरीज हों आप यहाँ पर कमेंट करके पोस्ट कीजिए, मैं वहाँ पर आपके डाउट्स को क्लियर करूँगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को विथ break स्टेटमेंट। तो break स्टेटमेंट का यूज़ हम FOR LOOP या WHILE LOOP में करेंगे। break स्टेटमेंट आपके लूप को टर्मिनेट कर देता है। जैसा कि आपको पता होगा, एक लूप, जैसे हम FOR LOOP या WHILE LOOP की बात करें, तब तक चलता जाता है जब तक कोई कंडीशन ट्रू रहती है। यदि मुझे अपने लूप को बीच में ही टर्मिनेट करना है कंडीशन फॉल्स होने से पहले, तब मैं break स्टेटमेंट का यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर मैं जब लूप लिखूँगा तो वो यहाँ से स्टार्ट होगा, उसके बाद एक टेस्ट एक्सप्रेशन चेक होता है, उसके बाद ये बॉडी ऑफ लूप चलती है और ये रिपीट होता रहता है जब तक मेरी कोई कंडीशन या ये टेक्स्ट एक्सप्रेशन ट्रू रहता है। इस टेक्स्ट, टेक्स्ट एक्सप्रेशन के फॉल्स होने पर मेरा लूप एग्जिट हो जाता है। यदि मैं लूप में कहीं बीच में break यूज़ कर रहा हूँ तो ये लूप ट्रू होने के बाद भी टर्मिनेट हो सकता है। टेस्ट एक्सप्रेशन मेरा ट्रू रहेगा बट break स्टेटमेंट आने पर ये एग्जिट हो जाएगा, यानी कि बीच में से ही टर्मिनेट हो जाएगा। Control of the program flows to the statement immediately after the body of loop, यानी कि break स्टेटमेंट आते ही मेरा जो लूप है वो टर्मिनेट हो जाएगा और जो, अ, पाइथन कंट्रोल है जो प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर रहा है वो डायरेक्टली इस लूप से बाहर जाकर लूप के बाद जो नेक्स्ट लाइन रहेगी उसको एग्जीक्यूट करेगा। If the break statement is inside a nested loop, the break statement will terminate the innermost loop. यानी कि मैं यदि दो या दो से ज़्यादा FOR LOOP यूज़ कर रहा हूँ, एक FOR LOOP के अंदर दूसरा FOR LOOP या एक लूप के अंदर दूसरा लूप, चाहे फॉर हो या वाइल हो, और मैं उस लूप के अंदर break यूज़ करता हूँ तो break से जो इनर मोस्ट लूप है वो टर्मिनेट होता है, यानी कि जिस लूप के अंदर मैं break यूज़ कर रहा हूँ वही लूप सिर्फ टर्मिनेट होगा। यदि मैं इनर मोस्ट FOR LOOP के अंदर break यूज़ कर रहा हूँ तो सिर्फ अंदर वाला FOR LOOP ही टर्मिनेट होगा। चलिए इसको हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। इसके लिए मैं एक, मैंने एक फ़ाइल बनाई है, पाइथन फाइल, इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं कोड लिखूँगा। तो यहाँ पर मैं एक FOR LOOP लिखता हूँ, फॉर आई इन रेंज 5 देता हूँ। अगर मैं करता हूँ प्रिंट आई और इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, तब आप देखेंगे 0 से लेके 4 तक नंबर्स प्रिंट होंगे। यानी कि ये FOR LOOP पूरा एग्जीक्यूट होने पर 0 से लेके 4 तक नंबर्स प्रिंट करता है। मान लिया इस लूप को मुझे बीच से ही टर्मिनेट करना है, या यानी कि जब 2 आए उसके बाद ये लूप टर्मिनेट हो जाए, तो यहाँ पर मैं break स्टेटमेंट का यूज़ कर सकता हूँ। If I double equal to two then मैं break कर दूँगा। तो break स्टेटमेंट कब चलेगा? जब आई की वैल्यू 2 होगी। आई की वैल्यू स्टार्टिंग में 0 रहेगी, फिर 1 होगी, फिर 2 होगी, तो ये सारा कुछ प्रिंट आई से प्रिंट होगा और जैसे ही आई की वैल्यू 2 होगी मेरा लूप break हो जाएगा, यानी कि यहाँ से break, यहाँ से लूप टर्मिनेट हो जाएगा। इसके बाद कुछ प्रिंट नहीं होगा। चलिए इसको एग्जीक्यूट करते हैं। आप देख सकते हैं कि 0, 1 एंड 2 मेरा प्रिंट हुआ, उसके बाद लूप टर्मिनेट हो गया। इस लूप को 5 टाइम्स चलना था, यानी कि 0 से लेके 4 तक, लेकिन मैंने break का यूज़ करके इस लूप को बीच में ही टर्मिनेट कर दिया है। तो अब आप समझ सकते हैं break क्या काम करता है। यदि मैं यहाँ पर 0 देता हूँ तब आप देखेंगे मेरा लूप एक ही टाइम 0 टाइम चलेगा और break हो जाएगा। यदि मैं इफ़ कंडीशन हटा दूँ और डायरेक्टली लूप को प्रिंट से पहले break करूँ, तब आप देखेंगे कि मेरा लूप जब फर्स्ट टाइम चलेगा तभी break हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इसको चलाता हूँ तब आपने देखा कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, क्योंकि मेरा लूप स्टार्ट होते ही साथ break हो गया। कुछ इस तरीके से break काम करता है। अगर मैं इस FOR LOOP के बाद कुछ लिखता हूँ आफ्टर FOR LOOP, और यहाँ से लिख, यहाँ पर लिखता हूँ स्टार्ट ऑफ FOR LOOP, तब आप देखेंगे मेरा लूप स्टार्ट हुआ, ज़ीरो आया और आफ्टर FOR LOOP चला गया। यानी कि break मैंने दिया तो break आते ही मेरा जो python का कंट्रोल था वो इस लूप से बाहर चला गया और गया immediately after the next line of FOR LOOP, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था। Control of the program flows to the statement immediately after the body of the loop. तो ये बॉडी ऑफ लूप है मेरी, और इसके बाद ये जो स्टेटमेंट था डायरेक्टली यहाँ पर कंट्रोल गया और उसने एग्जीक्यूट किया आफ्टर FOR LOOP. तो कुछ इस तरीके से break काम करता है। अगर मैं यहाँ पर दो FOR LOOP दूँ, यानी कि नेस्टेड FOR LOOP दूँ, तब देखिए क्या होता है। तो यहाँ पर मैं एक और FOR LOOP देता हूँ, इसको भी फाइव टाइम्स चलाता हूँ और इन सबको मैं FOR LOOP के अंदर कर देता हूँ। अगर मैं break ना दूँ और आई को प्रिंट करूँ, यहाँ पर मैं जे कर देता हूँ, यहाँ पर मैं करूँगा प्रिंट जे। इससे पहले मैं यहाँ पर हैशटैग हैशटैग प्रिंट कर देता हूँ ताकि आपको नंबर्स क्लियर हों। तब आप देखेंगे ऊपर वाला लूप जब फर्स्ट टाइम चलेगा, यानी कि जे की वैल्यू ज़ीरो होगी, तो ये ज़ीरो से लेके फोर तक नंबर्स प्रिंट होंगे। फिर जब वन होगी तब ज़ीरो से लेके फोर तक नंबर्स प्रिंट होंगे। जब टू होगी तब ज़ीरो से लेके फोर तक नंबर्स प्रिंट होंगे। अब यदि मैं यहाँ पर if I double equal to zero करता हूँ और यहाँ से break करता हूँ, तब आप देखेंगे ये break स्टेटमेंट किस लूप के अंदर है, इस वाले FOR LOOP के अंदर है। तो ये break स्टेटमेंट केवल अंदर वाले FOR LOOP को ही break करेगा, यानी कि अगर मैं यहाँ पर थ्री देता हूँ, टू देते हैं हम यहाँ पर, तो ज़ीरो वन टू प्रिंट होगा, उसके बाद ये वाला लूप break हो जाएगा, लेकिन ऊपर वाला लूप break नहीं होगा, ऊपर वाला लूप फाइव टाइम्स कंटिन्यूसली चलेगा, जो हमने यहाँ पर देखा था कि break statement inner most loop को टर्मिनेट करता है। इसको हम जब एग्जीक्यूट करेंगे आप देखेंगे कि अब ऊपर वाला लूप ज़ीरो से लेके फोर तक फाइव टाइम्स ही चला है, बट अंदर वाला loop zero one two zero one two zero one two सिर्फ थ्री टाइम चला है, क्योंकि हमने आई की वैल्यू टू होने पर लूप को break किया था। यदि ये वाला break स्टेटमेंट मैं इनर मोस्ट लूप के बाहर लिख दूं तब आप देखेंगे कि अब ये वाला break ऊपर वाले लूप में है, ये वाला break स्टेटमेंट अंदर वाले लूप में नहीं है। तो ये break स्टेटमेंट अब ऊपर वाले लूप को ही टर्मिनेट करेगा, अंदर वाला loop every time five times ही चलेगा। इसको जब मैं एग्जीक्यूट करूँगा, यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा if j is equal to two. तो यहाँ पर जब इसको लूप को मैं चलाऊँगा तब आप देखेंगे अंदर वाला लूप तो एवरी टाइम फाइव टाइम्स ही चला है, बट ऊपर वाला लूप ज़ीरो से लेके टू तक ही चला है, क्योंकि यहाँ पर जे की वैल्यू टू होने पर मैंने लूप को break किया है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि break स्टेटमेंट जिस भी लूप के अंदर होगा वो उसी को ही टर्मिनेट करेगा। यदि एक लूप के अंदर मैं दूसरा लूप यूज़ कर रहा हूँ और उसके अंदर break स्टेटमेंट है, तब break statement inner most for loop को ही या इनर मोस्ट लूप को ही टर्मिनेट करेगा। अब हम break स्टेटमेंट का WHILE LOOP के साथ यूज़ करना सीख लेते हैं। यदि मैं देता हूँ while i is less than five और आई को असाइन करता हूँ ज़ीरो से और यहाँ पर प्रिंट आई करता हूँ। इसके बाद मैं देता हूँ i is equal to i plus one. जब मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तब आप देखेंगे कि ज़ीरो से लेके फोर तक ये लूप प्रिंट करेगा। यदि मैं चेक करता हूँ if i double equal to two then break, और जब मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा तब आप देखेंगे ये ज़ीरो वन टू प्रिंट करेगा, क्योंकि मैंने आई की वैल्यू टू होने पर लूप को break कर दिया। यानी कि जब आई की वैल्यू टू ही, उसके बाद जितनी भी वैल्यूज़ थी वो नहीं प्रिंट होंगी, क्योंकि लूप टर्मिनेट हो जाएगा। और लूप का कंट्रोल कहाँ पर जाएगा? लूप का कंट्रोल जाएगा immediately after the while loop. तो अब प्रिंट होगा एंड ऑफ वाइल, बिकॉज मैंने यहाँ पर प्रिंट दे दिया। तो ये WHILE LOOP ख़त्म होते ही, break होते ही मेरा कंट्रोल है वो नेक्स्ट लाइन पर चला जाएगा लूप के बाद। ये था break स्टेटमेंट। अब हम बात करेंगे continue स्टेटमेंट की। तो continue break के अपोजिट काम करता है। जैसा कि आपको पता होगा कि यदि मैं कोई लूप रन करता हूँ, जैसे कि for loop, for I in range five में प्रिंट हेलो करता हूँ।
इसके बाद मैं करता हूँ प्रिंट हाई और इसको रन करूँगा तो hello hi hello hi hello hi ऐसा फाइव टाइम्स प्रिंट होगा क्योंकि रेंज फाइव है। यदि मैं यहाँ पर break कर दूँ तब आप देखेंगे कि हेलो एक ही बार प्रिंट होगा, उसके बाद break स्टेटमेंट आने पर लूप टर्मिनेट हो जाएगा। continue क्या करता है, आपको यदि वर्किंग FOR LOOP की पता है तो FOR LOOP कुछ ऐसे काम करता है। FOR LOOP स्टार्ट होता है फर्स्ट लाइन से, फिर वो बॉडी ऑफ FOR LOOP चलाता है, अगेन फिर से फर्स्ट लाइन पर जाता है जिसमें आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होती है, नेक्स्ट सीक्वेंस में जो नेक्स्ट वैल्यू है वो आती है, उसके बाद फिर से बॉडी ऑफ FOR LOOP चलता है। तो बॉडी ऑफ FOR LOOP में जितनी भी लाइंस होंगी सब एक एक करके एग्जीक्यूट होंगी। यदि मैं बीच में कहीं पर continue लिख देता हूँ तब क्या होगा, मेरा जो FOR LOOP का रोटेशन है वो यहाँ से ही continue हो जाएगा, इसके नीचे वाली लाइन पर FOR LOOP नहीं जाएगा। तब आप यदि मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो देखेंगे कि hello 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 every time print होगा। FOR LOOP का जो कंट्रोल है वो इस लाइन तक पहुँच ही नहीं पाएगा, उससे पहले ही FOR LOOP फिर से रोटेशन में चला जाएगा जिसमें आई की नेक्स्ट वैल्यू रेंज से आएगी और फिर प्रिंट हेलो चल जाएगा। उसके बाद फिर continue आने पर ये रोटेट होता रहेगा। तो यदि मैं ऐसा करना चाहता हूँ कि जब आई की वैल्यू टू है तब continue हो, तो मैं अगर इसको प्रिंट करूँगा तब आप देखेंगे hi hello hi hello hi hello hi hello hi दो बार प्रिंट हुआ। उसके बाद जब आई की वैल्यू टू पहुंची तो यहाँ से मेरा लूप continue हो गया, तो सिर्फ हेलो प्रिंट हुआ, हाई पर कंट्रोल नहीं गया। इसके बाद फिर से hello hi hello hi print हुआ। यानी कि यदि मैं बीच में से कहीं लूप में उसको दोबारा से continue करना चाहूँ तो continue के थ्रू कर सकता हूँ। तो continue statement is used to skip the rest of the code inside of loop for the current iteration only. यानी कि आप यहाँ पर देखेंगे कि करंट इटरेशन के लिए ही ये लूप को continue करता है। उसके बाद यदि कुछ और आता है तो उसके बाद फिर से लूप को पूरा चला रहा है। आप इसको इस डायग्राम से भी समझ सकते हैं। यहाँ से मेरा लूप स्टार्ट होगा, फिर जाएगा कंडीशन पर, उसके बाद चेक होगी कंडीशन। यदि कंडीशन में कोई continue है तो यहाँ से वापस कंडीशन पर स्टार्टिंग में चला जाएगा, बॉडी ऑफ द लूप को स्किप कर देगा और इस कंडीशन के फॉल्स होने पर आ, मेरा लूप है वो टर्मिनेट हो जाएगा।
तो आप देख सकते हैं continue बीच में आने पर कहीं पर आ, मेरे लूप की जो बची हुई बॉडी है उसको ये स्किप कर देता है और continue हो जाता है मेरा rotation. Loop does not terminate but continues on with the next iteration. यदि मैं continue यूज़ करता हूँ तो लूप टर्मिनेट नहीं होता है, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा जब आई की वैल्यू टू थी तो हेलो के बाद हाई नहीं आ पाया, यहाँ से ही लूप continue हो गया और नेक्स्ट इटरेशन में चला गया। लेकिन जब आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हुई तो लूप रेगुलरली फिर से चलने लगा, क्योंकि वो इफ़ के अंदर फिर दोबारा नहीं गया। सेम जैसे हमने break में बात की थी, यदि मैं continue किसी लूप के अंदर यूज़ कर रहा हूँ तो वो continue केवल इनर लूप पर ही एप्लीकेबल होगा यदि मैं कोई नेस्टेड लूपिंग कर रहा हूँ। अब हम continue को WHILE LOOP के साथ यूज़ करके देख लेते हैं। यदि मैं वाइल फिर से सेम लूप लिखता हूँ, आई की वैल्यू यहाँ पर वन रखता हूँ और यहाँ पर प्रिंट आई करूँगा। उसके बाद यहाँ पर मैं प्रिंट हेलो कर देता हूँ, उसके बाद प्रिंट हाई कर दूँगा, उसके बाद आई की वैल्यू को आई प्लस वन करूँगा। उसके बाद मैं जब इसको एग्जीक्यूट करूँगा आप देखेंगे hello hi hello hi hello hi hello hi four times print हुआ। यदि मैं five less than equal to कर दूँगा तब ये फाइव टाइम्स प्रिंट होगा। अब यदि मैं यहाँ पर चेक करता हूँ if I double equal to two then continue, यानी कि जब आई की वैल्यू टू होगी तो मेरा लूप continue हो जाएगा, वो नीचे वाले पार्ट पर नहीं जाएगा। तो ऐसा होने पर आप देखेंगे कि क्या होगा, मेरा लूप इनफाइनाइट टाइम्स पहुंच जाएगा, क्योंकि आई की वैल्यू जैसे ही टू होगी उसके बाद ये continue होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आई की वैल्यू उसके बाद इंक्रीमेंट नहीं होगी। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूं तब आप देखेंगे ये इनफाइनाइट टाइम्स चलने लगेगा। इसलिए मुझे इस आई प्लस वन को भी continue के पहले यूज़ करना पड़ेगा। जब मैं इसको फिर एग्जीक्यूट करूंगा तब आप देखेंगे ये सक्सेसफुली चलेगा, और जब आई की वैल्यू टू होगी उस टाइम हेलो के बाद हाई पर नहीं पहुंचेगा।
साथ ही में मैं आपको ये भी बता दूं कि हम break और continue स्टेटमेंट को एक साथ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं यूज़ कर सकता हूँ if I double equal to two then continue and elif I double equal to three then break. तो ऐसा करने पर आप देखेंगे कि जब आई की वैल्यू थ्री हुई तब मेरा लूप break हो गया, तो उसके नीचे वाले कोई भी स्टेटमेंट नहीं चले, डायरेक्टली लूप टर्मिनेट हो गया। तो ये थे WHILE LOOP और continue LOOP. I think आपको समझ आए होंगे। यदि आपको कहीं भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको पोस्ट कीजिए, मैं वहाँ पर आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। Thank you.